नमस्कार, ddup में आपका स्वागत है। charcha में कार्यक्रम लेकर उपस्थित हूँ मैं रामेंद्र सिंह। हर देश का युवा उस देश का भविष्य होता है और कोई चुनी हुई सरकार अपने देश के युवा के साथ खिलवाड़ नहीं करती। ये बात इन युवाओं को समझ लेनी चाहिए जो रेल लाइन पर खड़े हैं, जो रेल लाइन तोड़ रहे हैं, जो रेलवे के डिब्बे जला रहे हैं, जो अन्य गाड़ियों को आग लगा रहे हैं, ये ठीक बात नहीं है। आपको लगता होगा सरकार एक गार्जियन की तरह होती है, किसी भी देश की चुनी हुई सरकार हो, वो देश के विरोध में कोई नीति नहीं बनाती है। विपक्ष के जो लोग दूसरों के कंधों के इस्तेमाल कर रहे हैं, अभी तक किस, किस, किसानों के कंधों पर बंदूक रख के वार कर रहे थे, अब युवाओं के कंधों पर बंदूक रख के वार कर रहे हैं, ये देश के लिए शुभ नहीं है। जिन्होंने चुनाव जीता वो सत्ता पक्ष में है और जो हार गए वो विपक्ष में है। लेकिन इस देश के प्रति सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की जिम्मेदारी है, किसी एक की जिम्मेदारी नहीं है। हालाँकि ये जो अग्निपथ पर विरोध हो रहा था उससे एक कदम आगे हम निकल चुके हैं। सेना ने अपना जो शेड्यूल है जारी कर दिया है, स्पष्ट कर दिया है कि जो लोग पत्थर फेंक रहे थे उनके लिए सेना में कोई जगह नहीं है। और ये वेरिफिकेशन हम पुलिस से कराएँगे, उसके बाद ही तय होगा कि आप सेना के आप लायक हो या नहीं हो। अगर आपके खिलाफ पुलिस ने कोई भी मुकदमा दर्ज किया, आपका नाम उस फेहरिस्त में है, तो आप सेना से अलग हो जाएँगे और सेना आपको नहीं लेगी। एक बात ये, हम एक रिपोर्ट देख लेते हैं, रिपोर्ट के बाद हम charcha में वापस आते हैं। हमारे साथ जो दो मेहमान हैं उनमें lieutenant retired lieutenant colonel Siddharth Verma ji हैं, विजय उपाध्याय जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं जो तमाम लंबे वक्त तक रिपोर्टिंग की और आपको बताएँगे। लेकिन एक रिपोर्ट देख लेते हैं, रिपोर्ट के बाद हम वापस आते हैं charcha में।
जी, इसके लिए ओवरनाइट सोल्यूशन नहीं है। Coming to roll back of the scheme, no. And why should it be rolled back? It is the only progressive step to make the country young.
साल 2022 में अग्निपथ योजना के तहत ही सभी सैन्य भर्तियाँ होंगी। तीनों सेना ने एक संयुक्त प्रेस वार्ता कर एक बार फिर स्पष्ट किया कि 14 जून को जब पहली बार योजना घोषित की गई थी तो उसके बाद कोविड-19 के समय की भर्ती प्रक्रियाओं को पूरी नहीं होने की वजह से सिर्फ ऊपरी सीमा में 2 साल की छूट दी जा रही है, जो सिर्फ 2022 की भर्ती प्रक्रिया के लिए लागू रहेगा। अग्निपथ योजना को लेकर देश के विभिन्न हिस्सों में हो रही हिंसा को लेकर भी ट्राई सर्विसेज ने अभ्यर्थियों को स्पष्ट संदेश दिया कि जो लोग हिंसा में शामिल हैं, ऐसे लोगों की सेना में कोई जगह नहीं है।
सेना अनुशासन से समझौता नहीं करती है। सेना ने एक बार फिर सिलसिलेवार ढंग से बताया कि अग्निवीरों की सेवा शर्तों को लेकर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया गया है। शहीद होने की स्थिति या फिर चोटिल होने की स्थिति में ठीक उसी प्रकार के प्रावधान हैं जो मौजूदा सैनिकों को दिए जा रहे हैं। युवाओं के जोश और अनुभव के सम्मिश्रण की बदौलत सेना को युवा बनाने की चुनौती काफी लंबे समय से थी। कई समितियों, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने कई बार समीक्षा कर इस पहल को लागू करने की सिफारिश की थी, लेकिन सुधार की प्रक्रिया लंबे समय से टलते चली आ रही थी। कोविड 19 की वजह से सेना को समय मिला और सेना ने अध्ययन कर सुधार की प्रक्रिया को लागू किया है। सेना में भर्ती को लेकर आकांक्षी युवाओं को भरोसा दिलाया गया कि अग्निपथ योजना उनके कौशल वृद्धि से लेकर व्यक्तित्व को अनुशासित बनाने में मददगार होगी। शुरुआती तौर पर गृह मंत्रालय ने सीएपीएफ और असम राइफल्स में आरक्षण सुनिश्चित किया है।
हाँ, बिल्कुल, जो आप रिपोर्ट सुन रहे थे उसमें सारी डिटेल्स जानकारी दी गई है कि क्या है। हमारे साथ जो दो मेहमान हैं, हम चर्चा में वहां से शुरू करते हैं। सिद्धार्थ जी, भारत सरकार ने अग्निवीर योजना की शुभारंभ किया और युवाओं को इसका क्या लाभ होगा, और सेना ने अपना जो शेड्यूल है वो भी जारी कर दिया है भर्ती का, तो दोनों जवाब चाहते हैं कि जो हमारे युवा देख रहे हैं, जो सेना में जाना चाहते हैं, वो कैसे अग्निवीर योजना, अग्निपथ योजना उनके लिए फायदेमंद है और जो शेड्यूल जारी हुआ उसको लेकर के क्या आपका सोचना है?
जी। जी रमेश जी, तो देखिए अभी एक बहुत अच्छा मौका मिला है।
हम्म।
पहले हम लोग के जो पहले भी हम लोग ने इसका चर्चा किया है कि भारत में 773 ज़िले हैं और 773 ज़िलों में से बस एक सौ सड़सठ ऐसे ज़िले थे जहां से 70% फौज में भर्ती होते थे और बाकी जगहों से बस 30%।
हम्म।
और आज के तारीख में हम लोग कोशिश कर रहे हैं all India all class, all India all class मानी कि 773 अपने जो ज़िले हैं भारतवर्ष में सब जगह से सबको मौका मिले सेना में आकर सर्विस करने का।
हम्म। hmm.
तो एक बहुत बड़ा फायदा जो ये मिल रहा है कि अभी हम लोग का कैचमेंट एरिया बढ़ रहा है, जहां पे जो उन लोगों को किसी कारणवश मौका नहीं मिल रहा था सेना में अंदर आने के लिए, उन सबको भी इस बार बराबर मौका मिलेगा।
हम्म।
अब जो चार साल वाली हमारी जो बात हो रही है, चार साल का जो हम लोग का टेन्योर मिलेगा एक अग्निवीर को, उसमें से 25% लोगों को मौका मिलेगा परमानेंट होने के लिए भी, और परमानेंट होने के लिए वो ऑप्ट करेंगे और ऑप्शन उनका अगर मेरिट में आ रहे हैं तो उन 25% को परमानेंट फौज में रहने का भी अवसर मिलेगा।
हम्म।
और रही बात जो पूरी बात हो रही है 75% का क्या होगा, 75% जो है उनको आज के तारीख में कई उनके लिए योजनाएं निकली हैं।
हम्म।
पहले हम लोग की बात हो रही थी प्राथमिकता, और प्राथमिकता के साथ साथ आज के तारीख पर कई मंत्रालयों ने और कई मुख्यमंत्रियों ने, कई राष्ट्र, कई स्टेट्स ने भी निकाला है जिसमें कोटा फिक्स कर दिया है, टेन परसेंट कोटा जो अलग से बस अग्निवीर के लिए रहेगा। अब अग्निवीर एक ऐसा क्वालिफिकेशन रहेगा भारत में जो सब लोग उसको वो वाला स्टैंप इजीली मिलने नहीं वाला है। जिस जिस आदमी को ये अग्निवीर का स्टैंप है, आप ये मानकर चलिए कि उसका एक जो क्वालिफिकेशन बढ़ गया है, जो देश के प्रति उसकी जो एक निष्ठा है, जो तिरंगे के प्रति उसका जो भाव है, जिस तरह से उसका एक डिसिप्लिन है, जिस तरह से उसको एक प्रोफेशनल सोल्जर जो ट्रेंड होकर बाहर अभी एक उपलब्ध होगा एज अ रिसोर्स, जहां पे उसको हर कंपनी उसको देख रहे हैं, हर मल्टीनेशनल उसको देख रहे हैं, हर इंडस्ट्रियलिस्ट भी देख रहे हैं, और सरकारी नौकरियां भी उनको एक अलग कोटे से मिलेगी। अब रही बात उनको किस तरह से भर्ती होगा, देखिए भर्ती की प्रक्रिया वही रहेगी जो पहले से थी, जिसमें आपका एक रिटन टेस्ट भी होगा, आपका एक फिजिकल टेस्ट भी होगा, आपका मेडिकल होगा। और पहले आपका एक फिजिकल होता है, फिजिकल टेस्ट में आपको जो एक मील दौड़ाया जाता है उसका टेस्ट होगा, फिर एक मील दौड़ने के बाद आपके जो बीम के जो चिनअप्स होते हैं वो वाला टेस्ट होगा, और उसके अलावा आपको नाइन फीट डिच और जो इत्यादि जो नॉर्मल अब तक जो टेस्ट होते हैं वही टेस्ट होंगे। उसके बाद आपका मेडिकल होगा और उसके में जो फिट पाए जाएंगे वो लोग एंट्रेंस एग्जाम देंगे, और एंट्रेंस एग्जाम में जितने लोग चुने जाएंगे उसमें मेरिट लिस्ट बेसिस पर सबको चुना जाएगा। और यही एक प्रक्रिया जो पहले है वही रहेगी, बस एक अग्निपथ स्कीम से अब पूरी सेना यही रिक्रूटमेंट स्कीम से अब भर्ती होगी।
बिल्कुल। सिद्धार्थ जी, अभी बहुत सवाल हैं आपसे, पता नहीं मुझे इतना समय मिलेगा कि नहीं, लेकिन प्रयास करूंगा कि जल्दी जल्दी में सारे सवालों के उत्तर उन लोगों को मिल सके जो सड़क पर खड़े हैं, जो पत्थर लेकर खड़े हैं। जो राजनीतिक विरोधी मोदी जी से हो, योगी जी से हो या अन्य जगहों पर हो, जो उनको राजनीतिक रूप से नुकसान नहीं पहुंचा पाते हैं विजय जी, क्या ऐसे मौकों की तलाश में रहते हैं, चाहे किसान आंदोलन हो, चाहे अग्निपथ में कुछ गुमराह युवक आ जाएं, गोरिल्ला युद्ध करने लगे कहीं खड़े होकर पचास लोग, उसका फायदा उठाते हैं और ये हो रहा है।
बिल्कुल, देखिए दरअसल ये पूरा पॉलिटिकल है। इसमें बच्चों का जो बच्चे वास्तव में सेना में जाना चाहते हैं वो सड़क पे इस तरह से मिसबिहेव नहीं करेंगे, सरकारी संपत्तियों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, जनता को प्रताड़ित नहीं करेंगे, स्कूल के बच्चों से भरी हुई बस को पे पत्थर नहीं फेंकेंगे, वो ऐसा नहीं करेंगे।
हम्म।
ये जो कर रहे हैं ये ज़्यादातर पॉलिटिकल लोग हैं और इनका इनके पीछे पॉलिटिकल बैकअप भी है। उनको पता है कि हम अगर थाने में माध्यम से जेल जाएंगे या पुलिस मुझे गिरफ्तार करेगी तो हमारे पॉलिटिकल लोग हमको बचाएंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये पूरी स्कीम एक नई स्कीम है।
जी।
जब भी इस देश में नई चीज़ आती है तो शुरुआत में उसका विरोध होता है उसको, क्योंकि हमारे जो हमारी जो लीडरशिप है ज़्यादातर लीडरशिप दूरदर्शी नहीं है।
हम्म, विरोध होता है। सही है। हम्म।
जब मुझे याद है हम उस समय स्टूडेंट थे, राजीव गांधी ने जब कंप्यूटराइजेशन शुरू किया और IT शुरू किया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात की सन उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी ने, तो सभी ने विरोध किया और ये कहा कि तमाम सोशलिस्ट कहते थे कि देश में तो नौकरियां ही खत्म हो जाएंगी।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हाँ, खत्म हो गया।
लेकिन आज आप देखिए,
मशीनें आई, मशीनीकरण हुआ तब भी यही हुआ।
जब इक्यानवे में इक्यानवे में जब उस समय कांग्रेस की ही सरकार थी, नरसिम्हा राव की, उन्होंने जब रिफॉर्म किया, जो हमारी अर्थव्यवस्था है उसको रिफॉर्म करके और एक ग्लोबल इकॉनमी से हमको जोड़ने की कोशिश की और जुड़ा देश, तो भी बहुत विरोध हुआ।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
और इतने ज़्यादा लोग लिखते थे अपोजिशन के कि साहब ईस्ट India कंपनी जैसी व्यवस्था हो जाएगी और देश कब्जा हो जाएगा। लेकिन चीज़ें बहुत आगे जा रही हैं, दुनिया बहुत तेज़ी से बदल रही है।
हम्म।
आप नई तकनीकी, नए तरीके, नए प्रयोग अगर नहीं करेंगे तो आप देश को आगे नहीं ले जा सकते।
बिल्कुल।
आप परंपरागत क्या सेना तीर धनुष से चल रही है?
हाँ, दुनिया के बराबरी पर नहीं खड़े हो सकते। बिल्कुल। हम्म।
क्या अभी सैनिक के लिए घुड़सवारी जरूरी है?
हम्म।
नहीं है ऐसा कि तीर धनुष चला के और घुड़सवारी करके कोई सेना में भर्ती हो जाए या सैनिक हो जाए, ऐसा संभव नहीं है।
सही।
नए जमाने की बात है, आज आज तकनीकी से युद्ध लड़े जा रहे हैं। हाँ, सेना की बहुत ज़रूरत है और लेकिन तकनीकी उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गई है, क्योंकि पूरी दुनिया में अगर तकनीकी तौर पे आप मजबूत नहीं है और उसके लिए युवा चाहिए, ऐसे युवा जो ऊर्जा से भरे हुए हों, जिनको रिस्क लेने की जिसमें जिनमें कैपेसिटी हो, जो सीखना चाहते हैं, वो उनके लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसीलिए सेना में जो एवरेज एवरेज बत्तीस साल जो उम्र है उसको घटाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि अगर ज़्यादा उम्र के लोग होंगे तो उनका काम करने का तरीका और युवाओं का काम करने का तरीका बहुत अंतर होता है।
सीखने की क्षमता, बिल्कुल। हम्म। अलग है।
अगर कोई युवा है बाईस तेईस साल का और एक पैंतीस साल का आदमी है, दोनों के काम करने में स्पीड में बहुत अंतर होगा।
दोनों में अंतर, नो डाउट।
और यही चीज़ हम अग्निपथ को बहुत ही इम्पॉर्टेंट बनाती है कि हमारा हमारी जो सेना है भविष्य में वो ज़्यादा युवा हो, ज़्यादा सक्षम हो, टेक्नोलॉजी में ज़्यादा इक्विप्ड हो, ज़्यादा बेहतर हो और इनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो।
बिल्कुल।
इसीलिए ये अग्निपथ। अच्छा, इसमें आप अभी सवाल पूछेंगे, लेकिन दो बातें और मैं जोड़ूंगा।
हम्म। बिल्कुल बता दीजिए, बता।
एक कि आप ये जो चार साल सेना को दे रहे हैं, एक तो आपको डिसिप्लिन मिलेगा, आपके जीवन में एक सकारात्मक सुधार आ जाएगा।
हम्म। हम्म।
इसके बाद आप हाई स्कूल हैं तो आपको इंटरमीडिएट की सर्टिफिकेट मिलेगी, इंटरमीडिएट हैं तो आपको एक डिप्लोमा मिलेगा।
ग्रेजुएट में ब्रिज कोर्स, बिल्कुल।
ब्रिज कोर्स भी करने के बाद में सुविधा कि आप बाद में किसी इंडस्ट्री में जा सकते हैं, इसके अलावा दूसरी जगहों पे आपको रिजर्वेशन मिलेगा। लेकिन इन सब चीज़ों से ज़्यादा महत्वपूर्ण यह है कि आप एक संपूर्ण मनुष्य के तौर पे, एक सक्षम और संपूर्ण मनुष्य के तौर पे अगर सेना से बाहर भी आते हैं तो हमारे समाज के लिए बहुत उपयोगी हों, क्योंकि आर्थिक तौर पे वो सक्षम होंगे।
हम्म। बिल्कुल।
नए देखिए, बहुत से सेना से निकले हुए अधिकारी रिटायरमेंट के बाद बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने, लेकिन जो चैलेंज है लाइफ का ना, ये लाइफ को संवारती है।
बिल्कुल। हम्म।
और यही इक्कीसवीं सदी के में हमारे देश की जो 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 हमारे देश की संकल्पना है वो हमें लगता है अग्निपथ स्कीम के माध्यम से और ज़्यादा अच्छे से साकार होगी।
हम्म। बिल्कुल। देखिए, छियालीस हजार पदों के लिए जो भर्ती निकाली जा रही है वो अलग अलग सेना के नेवी, एयरफोर्स और इसमें सेना में निकाली जा रहे हैं। तो जो लोग तैयार हैं वो तैयारी करें, जिनके हाथ में पत्थर है उनको छोड़ दें, उनकी चिंता मत करें, वो पूरे जीवन पत्थर चलाएंगे। क्योंकि जो दौर है, उनके वीडियोज बन रहे हैं, उनके फोटोज हैं, तो जाहिर है कि उनके लिए अच्छी स्थितियां नहीं होंगी। और जो लोग इनके कंधों पर बंदूक रख के चला रहे हैं विपक्ष के लोग, उनको भी ये नहीं करना चाहिए। और आने वाले समय में प्रतिवर्ष डेढ़ लाख हो जाएगी संख्या अग्निवीर की, और यही एक रास्ता सेना में जाने के लिए बचा। अब कोई संभावना नहीं बची, सेना ने स्पष्ट कर दिया इसके अलावा कोई संभावना नहीं बची। आप दस वर्ष बाद जो लोग लौट के आएंगे वो एक नए भारत का, नए समाज का निर्माण करेंगे, अलग-अलग क्षेत्रों में काम करेंगे, जिसकी बात विजय जी कर रहे थे। सिद्धार्थ जी, आपसे हमारा सवाल दूसरा है, कारगिल में आप रहे हैं, आ, कारगिल की चुनौतियों को समझा, कारगिल वार को आपने फेस किया है, तो जो कारगिल की चुनौतियां थी क्या वो अग्निवीर पूरा करता है, या जो रिपोर्ट्स थी, जो उस समय की कमेटी गठित हुई थी, उनकी रिपोर्ट जो थी उसके अनुसार अग्निवीर या अग्निपथ योजना है?
जी। जी, इस पर अभी विजय जी ने भी एक बहुत अच्छी बात कही थी कि एवरेज एज अभी सेना का करीब बत्तीस साल है।
हम्म।
हम लोग अगर पूरा इंडियन डिफेंस फोर्सेस को हम देखें तो हम लोग के पास करीब साढ़े चौदह लाख लोगों का एक स्टैंडिंग फोर्स है हम लोग का, जिसमें से साढ़े बारह लाख करीब इंडियन आर्मी का ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अग्निवीर आने से हम लोग का जो एवरेज एज है वो करीब 26 साल तक आ जाएगा।
हम्म।
अब हम लोग को देखिए ये मानना है कि जो भारत के जो हमारे सीमाएं हैं वो सीमाएं बहुत ईजी सीमाएं नहीं हैं।
हम्म।
हम लोग को अगर राजस्थान की तरफ देखें जो एकदम भीषण गर्मी के इलाके हैं, और अगर हम पहाड़ों की तरफ देखें नॉर्थ में और नॉर्थ ईस्ट में भी अरुणाचल की तरफ, तो वहाँ पर बहुत ऐसे पहाड़ हैं जहाँ पे हम लोग के सियाचिन ग्लेशियर भी हैं, कारगिल जैसे जगह भी हैं, द्रास जैसे जगह भी हैं, जहाँ पे हम लोग इसको कहते भी हैं कि पूरे दुनिया का ये हाईएस्ट बैटलफील्ड से कहते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अब यहाँ पर जो लड़ाई जब होती है तो देखिए हम पहले भी कहते हैं कि फौज की जो ट्रेनिंग है उसमें 45 साल की उम्र के लोग भी और 50 साल की उम्र के लोग भी जाके लड़ सकते हैं और बहुत अच्छी तरह से लड़ते हैं।
हम्म।
लेकिन जो मेन फोर्स है जो आगे आकर जो पहाड़ियों को चढ़ेगी, जहाँ पे उसमें अपना रोप क्लाइंबिंग करके रस्सियां फिक्स करेंगी, आगर बंकर से जाकर उसमें अपना जो बंकर बर्स्टिंग ड्रिल करेंगे, ये सब युवा ही कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, पीछे एक एक्सपीरियंस्ड लोग रहेंगे जो इसको पूरा प्लान करके उनको जो करेंगे, लेकिन जो सबसे आगे जो 22, 23, 24, 25 साल के जो युवा कर सकते हैं, ये आप 35, 45 साल वाले लोग नहीं कर पाएंगे।
हम्म। वो पैंतीस चालीस सौ में, बिल्कुल।
तो इसलिए हम लोग के जो देश की सुरक्षा है, देश की जो रक्षा है, उसके लिए हम लोग जो भी कदम कर सकें, जितना हमारा एक एवरेज एज हमारे सैनिकों का जितना घट सके, वो बहुत अच्छा होगा।
हम्म। ये सही कह रहे हैं कि बहुत अच्छा। और जो विजय जी बात कर रहे थे उसकी बात हम करें कि जो एरोस्पेस का बिजनेस है वो निकट समय में भारत का 25 लाख करोड़ का होने जा रहा है, ये संभावनाएं हैं। जो गति शक्ति योजना है वो करीब 100 लाख करोड़ के होने जा रही है। तो यानी जो लोग निकल के आएंगे वो ये क्यों सोचते हैं कि नहीं साहब हमारे लिए तो सारी संभावनाएं बंद हो जाएंगी। आपकी संभावनाएं आने के बाद खुलती हैं ये बात है और कई संभावनाएं बंद नहीं होती हैं। तो जो युवा गुमराह हो रहे हैं, विजय जी, ये सवाल हमको लौट के आना पड़ता है, जो युवा गुमराह हो रहे हैं उनको कैसे कन्विंस करेंगे कि नहीं ये ठीक है, उनको इस तरफ नहीं जाना चाहिए जहां पत्थर लेकर जा रहे हैं, जहां रेलवे को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जहां रोड को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए, इससे उनका भविष्य खराब हो रहा है।
देखिए, सेना में नौकरी जो है वो नौकरी नहीं है, राष्ट्र के प्रति अगाध भक्ति और समर्पण है।
हम्म।
अगर राष्ट्र की सीमाओं की रक्षा के लिए आप एक प्रहरी के तौर पे खुद को तैयार करते हैं और खुद को प्रस्तुत करते हैं तो वहाँ पे आपके लिए जो दूसरे मानक हैं वो महत्व नहीं रखते हैं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि कोई अच्छा सैनिक है, अच्छा वायुसेना का पायलट है, तो वो सेना से ज़्यादा बाहर पैसा कमा सकता है, लेकिन वो सेना में क्यों है?
हम्म। हम्म।
इसलिए है क्योंकि वो चाहता है कि हम अपने देश के लिए कुछ काम करें।
बिल्कुल। हम्म।
और आ, हमारे जो एक पायलट पाकिस्तान में उनका उनकी लैंडिंग हो गई थी,
अभिनंदन।
हम्म, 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 हाँ।
अभिनंदन। आप सोचिए, जब उनकी मूछें दिखाई दी थी टीवी पे तो हम हम लोगों का जो सीना है गर्व से चौड़ा हो गया।
हाँ।
और जो रिपोर्ट्स पाकिस्तान से आई, उन्होंने जिस नज़रिए से और जिस बहादुरी से वहाँ बातें की, वो हमारे देश को रिप्रेजेंट करता है, हमारी भावना को रिप्रेजेंट करता है।
चौड़ा हो गया, बिल्कुल। हम्म।
ये सेना की नौकरी सिर्फ नौकरी करने के लिए नहीं है, ये समर्पण है। और जो लोग ये आ, काम कर रहे हैं उकसावे के, एक तो मेरा ऐसा मानना है इसमें ज़्यादातर यूथ विंग है पॉलिटिकल लोगों का, पॉलिटिकल पार्टियों के यूथ विंग है।
हम्म। हम्म।
दूसरे, हमारे समाज में हमेशा एक वर्ग ऐसा रहा है जो सब चीज़ों में जहां हंगामा और हुड़दंग की गुंजाइश होती है वो ढूंढता है और हंगामा और हुड़दंग करने की कोशिश करता है।
हम्म, बिल्कुल।
वो डिस्ट्रक्टिव माइंड का ही होता है। वो कोई सकार ना अपने परिवार के साथ सकारात्मक काम कर सकता है, ना अपने जीवन में सकारात्मक काम कर सकता है, ना देश के प्रति सकारात्मक सोच होती है उसकी।
हम्म। हम्म।
जिन लोगों ने, बहुत से ऐसे लोग पकड़ में आए जो कक्षा तीन पास हैं, बहुत से ऐसे पकड़ में आए जिनकी उम्र तीस साल से ज़्यादा है, बहुत से ऐसे लोग पुलिस की पकड़ में आए हैं जो पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर हैं, यूथ विंग के उनके।
हम्म। हम्म।
तो ये इसमें मैं ऐसा मानता हूँ, हमारा जो, हमारे देश का जो युवा है, जो सेना के प्रति अपने को समर्पित करना चाहता है, उसकी भागीदारी इसमें बहुत ही न्यूनतम है।
जी। हम्म।
और वो भी उनके किसी संस्थान ने या उनके किसी जानने वाले ने या जहाँ से वो कोचिंग ले रहा है वहाँ से या फिर कहीं और से किसी ने उसे गलत तरीके की इंफॉर्मेशन दी, उसे प्रेरित किया और उसे इस तरह से, और उसके साथ खड़े होकर इन लोगों ने अपने मतलब किसी ने ट्रेन को, किसी ने बस को, किसी ने बच्चों को भरी बस को नुकसान पहुंचाया।
हम्म। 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 हम्म।
ये बात, इस बात का एहसास अब सभी को हो गया है कि ये रास्ता गलत है।
हम्म।
और जो सेना में जाने वाला युवा है, वो मैं मॉर्निंग वॉक करता हूं तो मैंने देखा कि सड़कों पे युवा लोगों के झुंड में दौड़ने की तादाद काफ़ी दिख रही है। तो मैंने कई से पूछा कि आप लोग हंगामा कर रहे हैं, आप तो दौड़ रहे हैं।
हम्म।
उन्होंने कहा हमें सेना में जाना है, जिन लोगों को राजनीति करनी है वो लोग हुड़दंग कर रहे हैं और बंद और इस तरीके की चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट है।
बिल्कुल।
क्योंकि देखिए ये जो हुड़दंग होगा ना, इसका फायदा पॉलिटिकल पार्टियां लेना चाहती हैं।
हम्म।
पॉलिटिकल पार्टी में जो नेता हैं उनका इंटरेस्ट सत्ता में है, बदलाव में नहीं है।
हम्म।
देश को सही दिशा में आगे ले जाने के लिए उनके पास कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई विजन नहीं है। जब तक विजनरी लीडरशिप नहीं हो, और जो विजनरी लीडरशिप होगा वो कभी भी गलत रास्ते पे किसी युवा को उकसाएगा नहीं। तो अग्निपथ जो है सतपथ है, राष्ट्रपथ है, और बच्चों को इसी तरफ देखना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल अग्निपथ जो बात विजय जी कह रहे हैं, सेना ने स्पष्ट कर दिया है कि जो रिक्रूटमेंट है अब इसी के सहारे होगा, अग्निपथ के माध्यम से होगा।
जी।
तो जो लोग पत्थर लिए खड़े हैं उनको कैसे बताया जाए कि नहीं ये रास्ता गलत है और लौट के आप उस रास्ते पर आ सकते हो, अगर अभी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की है तो, नहीं तो आपके लिए सारे रास्ते इस दिशा में चलने के लिए बंद हो जाएंगे। सिद्धार्थ जी।
देखिए, जो हम लोग का फौज का जो भर्ती होता है, तो भर्ती किसी भी रैंक का हो, सैनिक का हो या अफसर का हो, उसमें एक पुलिस वेरिफिकेशन हमेशा बहुत ज़रूरी रहता ही है।
हम्म। हम्म।
अब साथ ही साथ बहुत दुख की बात है कि जिस तरह से लोग अपने आप को सेना में भर्ती होने के लिए अपने आप को उत्सुक हैं और अगर वो जाकर पथराव कर रहे हैं और ऐसे उपद्रवी ऐसे एक्टिविटीज़ कर रहे हैं जहाँ पे चीज़ें तोड़ रहे हैं, हाँ, जिससे चीज़ें तोड़ रहे हैं, जला रहे हैं, तो ये सब फौज के लिए बिल्कुल, देखिए फौजी आदमी क्या है, फौजी आदमी वो है जो तिरंगे के लिए जान देता है, जो भारत के लिए एक भारतीय सैनिक है वो।
हम्म। बिल्कुल उपद्रवी ही कहा जाए इनको। सही। बिल्कुल सही।
और भारतीय सैनिक जो होता है वो एकदम रूल ऑफ लॉ, जो हमारे संविधान में जो कानून है, जो हमारे नेशनल कानून है, जो हमारे स्टेट के लिखे हुए कानून है, उसको वो फॉलो करता है। हर चीज़ का एक चैनल होता है, उस चैनल को फॉलो कर कर उसको वहां पर अपने पॉइंट्स को रखना चाहिए, ना कि कानून को अपने हाथ में ले।
बिल्कुल।
और जो भी सैनिक जो यहाँ से भर्ती होना चाह रहा है, तो वैसे सैनिक हम लोग को नहीं चाहिए जो इस तरह के कृत्य करते हैं और इस तरह के वो भावनाएं रखते हों, क्योंकि हम लोग को चाहिए एक डिसिप्लिन फोर्स, हम लोग को चाहिए जो आदमी तिरंगे के लिए अपना जान भी दे सके, तो ऐसे लोग हमें चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। कृत्य कर रहे हो। हम्म। बिल्कुल सही कह रहे हैं। बिल्कुल ऐसे लोग चाहिए। हम कई रिसर्च देख रहे हैं तो उन्होंने कहा दस वर्ष बाद जो समाज में लौटे हुए अग्निवीर आएंगे, ये नक्सलियों के लिए समस्या होंगे, ट्रेन जलाने वालों के लिए समस्या होंगे, देश विरोध करने वाले लोगों की समस्या होंगे और पाकिस्तान का गुणगान करने वाले लोगों के लिए भी ये समस्या होंगे, जो राष्ट्र का जो फौज में रहते हुए जो सीख करके समाज में आएंगे। हो सकता है समाज बदलने का ये नज़रिया भी हो सरकार का, क्योंकि धीरे धीरे चीज़ें सामने आएंगी। आज हम इसकी पूरी charcha नहीं कर सकते हैं, लेकिन विजय जी ये एक बात समझ नहीं आती कि सबसे ज़्यादा जो सेना में जवान जाते हैं वो उत्तराखंड से जाते हैं, हिमाचल से जाते हैं और ट्रेनें बिहार में जलाई जाती हैं। ये मतलब मेथड समझ में नहीं आता।
देखिए, बिहार की जो राजनीतिक हालत है उसकी वजह से ऐसा हुआ है और ये बात किसी से छिपी नहीं है कि जो पॉलिटिकल लोग हैं वो ऐसी घटनाओं के पीछे होते हैं।
हम्म। हम्म।
जो बात आप अपनी टिप्पणी में कर रहे थे, एक्चुअली मैं वही जवाब देने के लिए उत्सुक था कि ये जो चार साल बाद, चार साल की जो ट्रेनिंग है सेना की, दरअसल युवाओं को संस्कारित करेगी, नैतिक रूप से तैयार करेगी और राष्ट्र क्या है इसका बोध होने कराएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये जब बच्चे कहीं निकल के जब कहीं दूसरा काम करेंगे, चाहे वो सरकारी नौकरी में जाएंगे चाहे प्राइवेट नौकरी में जाएंगे, तो उनमें एक डिसिप्लिन दिखाई देगा। और अगर किसी ऑफिस में ऐसे दस बच्चे होंगे तो मेरा मानना है बाकी पचास जो कार्मिक हैं उनको भी ये डिसिप्लिन में रखने का कारण, प्रेरणा का कारण बनेंगे।
बिल्कुल। हम्म।
देखिए, हमारे देश में सारी बातें होती हैं, लेकिन राष्ट्र के लिए आपके कर्तव्य क्या हैं, राष्ट्र के लिए आपको किस तरीके से डिसिप्लिन डिसिप्लिन में रहना चाहिए, क्या आपकी नैतिकता होनी चाहिए, मर्यादा क्या होनी चाहिए, भाषा कैसी होनी चाहिए, उठने बैठने का तरीका होना चाहिए, कहाँ पान खा के थूकना है, पान खाना है, ऑफिस में कैसा बिहेवियर करना है।
हम्म। बिल्कुल। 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 बिल्कुल सही कह रहे हैं।
एक सर्वांगीण जो मनुष्य है, एक अच्छा जो जो व्यक्ति नहीं, सिर्फ व्यक्ति ही नहीं, अधिकारी या सरकारी कार्मिक बनना है या प्राइवेट कार्मिक बनना है, तो उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होगी।
बिल्कुल। व्यक्ति बनना है, अनुशासित व्यक्ति करना है। बिल्कुल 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 बिल्कुल। विजय जी और लेफ्टिनेंट कर्नल सिद्धार्थ जी, आपका बहुत बहुत आभार। जो बात सिद्धार्थ जी ने कही बहुत महत्वपूर्ण है कि देश का सैनिक तिरंगे के लिए जीता है और तिरंगे के लिए मर जाता है। कभी आप देखिए कि किसी शहीद के पिता ने कभी आंखों में आंसू लेकर नहीं कहा होगा, उसने कहा कि मेरा बेटा देश के लिए शहीद हुआ। ये इस तिरंगे का महत्व, इस देश की माटी का मानना है कि जो माटी का गौरव है उसको लेकर के वहां जाते हैं। तो जाहिर है सेना को एक नौकरी समझकर जो जा रहे हैं वो कृपया ना जाएं। सेना में जाने वाले लोग राष्ट्र के लिए जा रहे हैं, ये सोच कर जाएं। इसी के साथ इस कार्यक्रम को विराम देते हैं। आप दोनों लोगों का आभार।
Thank you.
नमस्कार।